Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ कंप्लीट repairing landline phone की, जिसको कि मैंने दो हिस्सों में बांटा हुआ है। पहली वीडियो में आज आपको बताऊंगा कि ये जो बिना कॉलर आईडी के फ़ोन होता है, जो सिंपल ये वो आप पिक्चर में देख रहे हैं landline phone बिना कॉलर आईडी, इसमें जो डिफरेंट फॉल्ट आते हैं वो क्या हैं और आपको वो कैसे रिपेयर करने हैं। इसके लिए फ्रेंड्स आपको ये मेरी वीडियो लास्ट तक देखनी पड़ेगी। अगर आप ये बीच में ही या स्टार्टिंग में ही वीडियो स्किप कर देंगे तो आप landline phone में जो आपका फॉल्ट होगा वो पूरा आप रिपेयर नहीं कर सकते हैं। इसमें मैं आपको पूरा बताऊंगा, अगर रिंग नहीं आ रही है, dial tone नहीं आ रही है, या डायलर पैड keypad नहीं चल रहा है, या मिस रिंग मिस कर रही है, या कोई स्पीच प्रॉब्लम है, स्पीकर में वॉल्यूम नहीं आ रही है, या माइक में प्रॉब्लम नहीं आ रही है, या डेड फ़ोन है, या शॉर्ट फ़ोन है, या अंगेज फ़ोन रहता है, तो इसको मैं आपको पूरा ही फॉल्ट बताऊंगा कि अगर ऐसे फॉल्ट हैं तो आप उसको घर में कैसे रिपेयर कर सकते हैं। इसके लिए फ्रेंड्स आपको ये मेरी वीडियो लास्ट तक देखनी पड़ेगी। चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। जिस तरह की मैंने एग्जाम्पल के लिए ये एक beetel का फ़ोन आपके लिए लाया हुआ हूँ, जो आप स्क्रीन में देख रहे हैं, इसको स्टार्ट करेंगे। ये तो मेरा वीडियो नंबर वन रहेगी, दो जो दूसरी वीडियो रहेगी वो कॉलर आईडी फ़ोन पे रहेगी। अगर आपका जो फॉल्ट है वो सिंपल प्लेन landline phone पे है तो आप मेरी ये वाली वीडियो देखिए। अगर कॉलर आईडी पे अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो आप मेरी नेक्स्ट वीडियो देखिए। चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं आज की वीडियो। जल्दी से आ, इस जो landline phone है इसको खोल खोल लेते हैं। फ्रेंड्स शुरू करते हैं। मैं आपको शुरू से बताऊंगा, शुरू से लास्ट तक फॉल्ट जो है वो सारे मैं आपको बताऊंगा क्या है। फ्रेंड्स जैसे कि एक ये landline phone है, इसमें पहले नंबर फॉल्ट हम लेते हैं कि इसमें रिंग तो आ रही है, रिंग आ रही है बाहर से, जो डायलिंग रिंग आ रही है, लेकिन हम जब रिसीवर उठाते हैं जे वाला तो क्या होता है जे वाला, लेकिन ऊपर जो आपको dial tone नहीं सुनाई देती है। उसके लिए आपको क्या करना है, ये तो फॉल्ट नंबर वन हो गया। फ्रेंड्स मैं आपको सारे फॉल्ट बताऊंगा, लेकिन आपको इस वीडियो के साथ लास्ट तक बने रहना पड़ेगा, तभी आप एक एक्सपर्ट बन सकते हैं landline phone repairing करने के लिए। पहले मैं आपको फॉल्ट बता रहा हूँ, अगर इसमें के dial tone नहीं आ रही है, स्पीकर, आपको क्या करना है, सबसे पहले क्या है कि ये जो रिसीवर लीड लगी हुई है उस केस में अगर इसमें dial tone नहीं आ रही है, बेस में रिंग आ रही है, और जहाँ ये जो रेड इंडिकेटर है ये भी ब्लिंक कर रहा है रिंग आने पे, तो उस केस में क्या करना है आपको, सबसे पहले क्या करना है, मार्केट से एक थर्टी रुपीज़ की रिसीवर लीड मिलती है, ये जो आप पिक्चर में देख रहे हैं, आप इसको रिमूव कीजिए। इसको रिमूव करने का भी बहुत ही ईजी तरीका है।
अगर आप इस लीड को खींचेंगे तो ये लीड टूट जाएगी, लेकिन निकलेगी नहीं। उसके लिए क्या करना है, आपको ये जैक लगा होता है जहाँ पे, इस जैक को आप ऊपर की तरफ प्रेस करके आप इस लीड को खींचेंगे तो लीड निकल जाएगी। समझ गए फ्रेंड्स, आपको क्या करना है, अगर डायल टोन नहीं आ रही है, सबसे पहले आप ये रिसीवर लीड है, रिसीवर लीड चेंज करके देख लीजिए। मानते हैं कि आपने रिसीवर लीड चेंज कर ली मार्केट से थर्टी रुपीज़ की ला के, फिर भी इसमें डायल टोन नहीं आई, तो नेक्स्ट स्टेप अब क्या रह गया, ये जो हैंड सेट रिसीवर है, अब फॉल्ट इसका है। इसमें क्या फॉल्ट हो सकता है, जहाँ तो ये जो जैक है, इसका जैक में कोई कंटिन्यूटी कम बन रही है या इसका स्पीकर ख़राब है। उसके लिए अब हम क्या करेंगे, इस हैंडसेट को खोल लेंगे। खोलने के लिए एक, एक स्क्रू लगा होता है और ऊपर से लॉक सिस्टम होता है। पहले हम इसका स्क्रू खोलेंगे, अब मैं आपको बताऊंगा कि क्या कैसे इसको खोलना है। फ्रेंड, जिस तरह के हमने जो अब जिसका स्क्रू है इसका खोल लिया, अब हम इसका हैंडसेट खोलेंगे। हैंडसेट के, के लिए आपको क्या करना है, एक स्क्रू ड्राइवर लेना है। इसका यहाँ कटआउट बना हुआ है जहाँ पे आपने फंसाना है स्क्रू ड्राइवर, ताकि ये तो लॉक सिस्टम होता है, लॉक सिस्टम से ये खुल जाए। फ्रेंड्स, अगर कोई दूसरा फॉल्ट है, रिंग का फॉल्ट है या डायलर पैड का फॉल्ट है, उसके साथ उसके लिए आप मेरी वीडियो में लास्ट तक बने रहिए, तो मैं आपको पूरा ही बताऊंगा कि ये वो कैसे। जल्दबाजी में आप प्लीज़ वीडियो स्किप नहीं कीजिए, जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक भी कर दीजिए। फ्रेंड्स, अब इस केस में क्या रहेगा कि आपको सबसे पहले क्या देखना है कि इधर के जो पिन्स हैं, पिन अपनी तरह इंटैक्ट में है या नहीं है। उसके क्या बहुत बारी क्या होता है कि इन पिन्स के अंदर कार्बन आ जाता है। आपने क्या करना है, सिंपल स्क्रू ड्राइवर लेके इनको अच्छी तरह से रब कीजिए। ये जो पिन्स हैं अच्छी तरह से रब कीजिए, जिस तरह के मैं रब कर रहा हूँ इनको। फर्स्ट स्टेप तो ये आ गया, रब कर लिया। उसके बाद उसके बाद ये जो स्पीकर है, उसके बाद हम स्पीकर को मल्टीमीटर से चेक करेंगे। अगर आपके पास मल्टीमीटर ठीक है तो है तो ठीक है, अगर नहीं है तो आप डायरेक्टली ही स्पीकर को चेंज कर लीजिए। आप चेक करेंगे तो कंटिन्यूटी बता देगी कि मीटर ख़राब है या ठीक है। देखिए फ्रेंड, ये मीटर, ये जो स्पीकर है ये ख़राब है। हम बहुत ही आसानी से आप मार्केट से स्क्रू सोल्डरिंग आयरन ले आइए एक सिंपल सा, और बहुत ही सावधानी से हाथ को बचाते हुए आप अपने, क्योंकि ये मेरे फ्रेंड्स ने मुझे कमेंट बॉक्स में भी उन्होंने बताया था कि बेस में रिंग तो आ रही है, डायलिंग भी हो रही है, सब कुछ हो रहा है, लेकिन हमने रिसीवर लीड भी चेंज करके देख ली है। जब मुझे केरला से क्वेश्चन आया था, लेकिन फिर भी जो डायल टोन है नहीं आ रही है। फिर मैंने उन फ्रेंड्स को बताया था आप क्या सिंपल कीजिए कि रिसीवर लीड तो आपने चेंज कर ली है, आप हैंडसेट में खोलिए और इसका जो बेस यूनिट में स्पीकर है वो चेंज कर लीजिए। फ्रेंड्स, बहुत मरतबा क्या होता है कि मार्केट्स में हमको ये स्पीकर नहीं मिलता है, तो मैं आपको इसका भी ऑप्शन बता देता हूँ। इसका ऑप्शन क्या है, बच्चे जो छोटा टाई यूज़ करते हैं, जिस जिसे कि हम बच्चों का वो टेलीफोन बोलते हैं, उसके अंदर मिनी स्पीकर लगा होता है, जो कि वो टेलीफोन ट्वेंटी से थर्टी रुपीज़ का आता है।
जो कहीं भी आप टूरिस्ट स्पॉट में जाएंगे या मंदिर में जाएंगे, वहाँ खिलौनों की दुकान के बाहर वो टायर होता है जो जिसके हम स्विच प्रेस करते हैं तो म्यूजिक बजता है, जिसको हम बच्चों का टेलीफोन कहते हैं। आप उसको खोल के उसका स्पीकर भी यूज कर सकते हैं इस स्पीकर की जगह। आपको क्या करना है, सिंपल ये जो स्पीकर है जहाँ से सोल्डर कर देना है। फ्रेंड्स, अगर आपके पास सोल्डरिंग आयरन नहीं है तो उसका मैं आप, आपको ऑप्शन बता देता हूँ। आपको क्या करना है, सिंपल आप क्या कीजिए, इधर से थोड़ी तार है जो थोड़ी बड़ी तार निकालिए। फ्रेंड्स, लास्ट तक मेरी इस वीडियो के साथ बने रहिए अगर आपको पूरी रिपेयरिंग सीखनी है। उसके बाद आप क्या करिए, इसको सिंपली इधर इस तरह लपेट दीजिए और उसके बाद इसको मोड़ दीजिए। अगर आपके पास, ये मैं घर में रिपेयरिंग करने का तरीका बता रहा हूँ, अगर आपके पास सोल्डरिंग आयरन नहीं है। उसके बाद क्या कीजिए, आप इसके ऊपर कोई कैंडल या आपके पास कोई ग्लू है कोई, तो अगर पॉलीथीन है, पॉलीथीन का थोड़ा सा मैस्टिक की मदद से इसके ऊपर से मेल्ट कर दीजिए कि ताकि ये थोड़ा पक्का हो जाए, ये थोड़ा जॉइंट थोड़ा मजबूत हो जाए। ये तो फ्रेंड्स मैंने आपको बता दिया। इससे, इसके बाद आप चेक करेंगे जो dial tone नहीं आ रही थी वो dial tone आ जाएगी। नेक्स्ट ऑप्शन क्या है कि अगर dial tone तो आ रही है लेकिन अदर पार्टी को अगर आपकी आवाज़ नहीं दिखाई सुनाई दे रही है, उसके लिए जो फॉल्ट होता है ये माइक का फॉल्ट होता है। ये जो माइक का फॉल्ट होता है, मैं आपको फ्रेंड उसके लिए आपको क्या करना है, सिंपल ये माइक मार्केट से ट्वेंटी से थर्टी रुपीज़ का किसी भी आप इलेक्ट्रॉनिक शॉप में जाएंगे उनको कहेंगे कि माइक दीजिए, तो वो आपको बहुत आराम से ये माइक दे देंगे। आपको ईजिली ये माइक ये निकल जाता है। आपको सिंपल क्या करना है, यहाँ स्क्रू ड्राइवर आपको फंसाना है यहाँ पे, तो उसके बाद ये माइक निकल आएगा। जब मार्केट से माइक मिलेगा ट्वेंटी से थर्टी रुपीज़ का, उसके बाद ये माइक लाइए आप वापस इधर इधर एडजस्ट करके, तो आप इधर से इनके द्वारा से जिस तरह आपने इसके जब आपने पॉइंट्स निकाले थे वो आप ध्यान रख लीजिए कि कौन सा पॉइंट आपने कहाँ से निकाला था, वैसे ही आप इधर से सोल्डर कर लीजिए। आप जो एटी रुपीज़ की सोल्डरिंग आयरन आती है, अगर आपको जो घर में किसी भी काम के लिए यूज़ आ सकती है, फिर भी आपको जो घर में एक सोल्डरिंग आयरन जरूर रखनी चाहिए, ताकि कोई छोटा मोटा अगर रिपेयरिंग आप है तो आपको रिपेयरिंग शॉप पे नहीं जाना जाना पड़े। आप यूट्यूब में वीडियो खोल के उस टॉपिक में आप घर में ही वो रिपेयरिंग कर सके। इसलिए घर में आपको एक मल्टीमीटर और एक सोल्डरिंग आयरन ज़रूर खरीद के रखिए। तो इसका मैंने डिस्क्रिप्शन में मेरे जो अदर वीडियोस हैं वहाँ पे मैंने डाला भी हुआ है कि जो सबसे सस्ता सोल्डरिंग आयरन और ये ए, मीटर कहाँ से मिलता है, आप मेरी अदर वीडियोस देख सकते हैं। ये फ्रेंड्स ये तो एक टॉपिक रहा, इससे dial tone है वो आपकी आ जाएगी। अब सेकंड टॉपिक क्या रहा कि हम क्या देखते हैं कि बीच में रिंग आती है और बीच में रिंग मिस कर जाती है। क्या होता है कि बहुत मर्तबा रिंग आएगी और बहुत मर्तबा आपके जो रिलेटिव कहेंगे कि हम आपको रिंग कर रहे हैं, लेकिन रिंग तो जा रही है लेकिन कोई उठाता ही नहीं है। लेकिन आप कहेंगे कि हमारे इधर तो रिंग आई नहीं। उस केस में क्या करना है, आपको सिंपल ये जो landline phone है इसको खोल लेना है। आपकी सहूलियत के लिए जो मैंने landline phone खोल लिया है अच्छे से। उस केस में क्या होता है फ्रेंड्स, इधर नीचे देखिए, नीचे करिए, ये जो पॉइंट्स होते हैं, पॉइंट्स इस स्विच के और इस सॉकेट के बीच में जो ये सॉकेट प्रेस होते हैं, ये पॉइंट्स ये पॉइंट्स घिस जाते हैं। उस केस में आपको क्या करना है कि आप मार्केट से फाइव रुपीज़ की एल्फी ले आइए। ये जिस तरह फाइव रुपीज़ की मैंने एल्फी लाई है, आपने क्या करना है इस केस में कि अगर रिंग कभी आती है और कभी नहीं आती है, ये फॉल्ट फ्रेंड मैं आपको ये सेकंड नंबर फॉल्ट बता रहा हूँ। पहले मैंने बताया आपको कि अगर dial tone नहीं आ रही है, रिंग आ रही है, तो उस केस में क्या करना है, रिसीवर की लीड चेंज करके देख लेनी है, उसके बाद स्पीकर चेंज करके देख लेना है। जे मैं फॉल्ट बता रहा हूँ, ये नहीं मैं कह रहा हूँ कि परमानेंटली रिंग आती ही नहीं है। अगर परमानेंटली रिंग आती ही नहीं है उसका भी मैं आपको फॉल्ट आगे बताऊंगा, आप मेरी वीडियो के साथ बने रहिए। जे मैं आपको फॉल्ट बता रहा हूँ कि बीच में रिंग आती है और बीच में रिंग नहीं आती है, उस केस में क्या होता है, जो स्विच बार बार landline phone यूज़ करके क्या होता है, जहाँ से जो उसकी कनेक्टिविटी है मिस कर जाती है। आपको क्या करना है, छोटा सा आप कोई भी मतलब गत्ते को क्या बोलते हैं इंग्लिश में, छोटा सा जो कार्डबोर्ड क्या गत्ता, जो हमारी लैंग्वेज में डोगरी में गत्ता बोलते हैं, जो आप देख रहे हैं, आप इसको क्या कीजिए, जहाँ पे हल्की सी हेल्फी लगाइए नीचे से, और ये जो आपने काटा हुआ है इसको आप स्विच के नीचे वाली साइड एडजस्ट कर दीजिए। ये फ्रेंड्स इस तरह आप एडजस्ट कर लिया। अब इससे फ्रेंड्स क्या होगा कि ये जो इसका लूज कंटेक्ट हो गया है, जैसे ये जो स्विच क्या होता है बार बार इसको रिवॉल्व करने से इसकी जो सॉकेट है वो गिर जाती है और जो नीचे स्विच है ये गिर जाता है। अब इसकी हमने जो घिसा हुआ था पॉइंट, वो उसकी हमने जो जो प्लास्टिक घिसी हुई थी उसकी हमने जो जगह थी वो इस गत्ते से हमने जो जहाँ पे पेपर लगाया उससे पूरी कर दी। देखिए फ्रेंड्स, अब इस फॉल्ट से क्या होगा कि जो बीच में मिस आती रिंग आती थी और बीच में रिंग नहीं आती थी वो फॉल्ट रिमूव हो जाएगा। अब मैं आपको फॉल्ट बताने जा रहा हूँ, इन केस आपके जो landline phone है उसमें रिंग परमानेंटली आ ही नहीं रही है, उस केस में आपको क्या करना है फ्रेंड्स, अब मैं बता रहा हूँ कि इन केस अगर रिंग आ ही नहीं रही है, मतलब आप बातचीत तो कर रहे हैं लेकिन बाहर से अगर आप फ़ोन कर रहे हैं मोबाइल से तो आपके जो लैंडलाइन में है रिंग आ ही नहीं है, उस केस में क्या फॉल्ट पड़ता है। बहुत मरतबा क्या होता है गिरने की वजह से तो इसके जो ringer है, ये जो ringer है, आपको मैं बता देता हूँ कि ये बाहर से रिंग आती है। फ्रेंड्स लास्ट तक मेरे वीडियो के साथ बने रहिए, तभी आप पूरा landline repair करना सीखेंगे। ये जो ringer लगा हुआ है फ्रेंड्स, क्या होता है बहुत बारी गिरने की वजह से ये जो ringer है जो आवाज़ आती है इस ringer की वजह से आती है। आपको क्या करना है बहुत ही सावधानी से, ये जो देखिए फ्रेंड्स, आपने इधर स्क्रू ड्राइवर करना है, इसकी कैप होती है फ्रेंड्स, ये कैप है, हम इसकी कैप निकाल देनी है। जब आप इसकी कैप निकाल देंगे तो ये रेड और ब्लैक वायर, कंपनी ने इधर बीच में रेड और ब्लैक वायर लगाई हुई है। आप देखेंगे इनमें से एक वायर ब्रेक हो चुकी है। आपने फ्रेंड्स क्या करना है, इनमें से एक वायर ब्रेक हुई होगी, आपने सोल्डरिंग आयरन की मदद से, सोल्डरिंग आयरन तो आपको ज़रूर चाहिए फ्रेंड्स, अगर परमानेंटली रिंग आ ही नहीं रही है उसमें क्या करना है, जब से पहले मैंने आपको बताया ये कैप को आप खोल लीजिए, कैप के अंदर ringer है, आपने इसमें से जो वायर ब्रेक हुई होगी उस वायर को वापस सोल्डर कर देना है, जिस तरह मैंने इसको सोल्डर कर दिया है। उसके बाद वापस आप ये इसकी वायर है आप अपनी जगह एडजस्ट कीजिए, और जो इसकी कैप है, कैप का फ्रेंड्स कटआउट होता है, जहाँ से ये होता है कटआउट, क्या हिसाब ने हिसाब रखना है। ये फ्रेंड देखिए ये ringer वापस बंद हो गया। बाद में आ, वापस आप अब इन केस आप इस ringer को भी खोल लेते हैं, फिर भी अगर इसमें रिंग नहीं आ रही है, उसके बाद आपको क्या करना है, ये आपको मैं फॉल्ट नंबर फोर्थ बता रहा हूँ फ्रेंड्स। मैं आगे आपको ये भी बताऊंगा कि अगर ये फ्रेंड ये landline phone डेड है या अंगेज टोन आ रही है, उसके उस केस में आपको क्या करना है। प्लीज़ मेरे वीडियो के साथ लास्ट तक बने रहिए। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी है तो please do subscribe and like my channel.
उस केस में क्या करना है फ्रेंड्स, आपको क्या करना है, जहां आप प्लेट में देखेंगे जहां एक लिखा हुआ है जेड वन, अगर रिंग नहीं आ रही है, ये देखिए जेड वन, जेड वन क्या होता है, ये जीनियर डायोड का काम करता है। जब आप पीछे से ज़्यादा वोल्टेज आती है, एक्सेस वोल्टेज आती है, जो ये शॉर्ट कर देता है। जब ये शॉर्ट हो जाएगा, डैट मीन्स इसने जो रिंगर के दोनों एंड्स थे वो शॉर्ट कर दिए, इसलिए अब इस पॉइंट में रिंग नहीं आ रही है। उस केस में आपको क्या करना है, सिंपल कटर लीजिए, सिंपल कटर लीजिए, जिस तरह मैंने ये कटर लिया हुआ है। आपको क्या करना है, ये जो रिंगर लगा हुआ है, आप इस रिंगर को, ये शीशा है बेसिकली, ये ग्लास है, ग्लास का जीनियर डायोड है, आपने इस ग्लास को कट कर देना है। ये प्रोटेक्शन के लिए बना होता है फ्रेंड्स। इससे क्या होगा कि ऐसे अब आजकल रिपेयरिंग वाले landline phone repairing करने वाले बहुत ही कम मिलते हैं। आप क्या करते हैं, सोचते हैं कि हम नया landline phone खरीद लेते हैं, लेकिन इस केस में क्या होगा, फिर, फिर भी ये फ़ोन साल दो साल वन ईयर या टू ईयर चल पड़ेगा। आपको क्या करना है, ये जीनियर डायोड लगा हुआ है, आपको कटर की मदद से आपने इसको ब्रेक कर देना है। बहुत आराम से आपने इसको ब्रेक करना है कि जिससे कि आपका ये सर्किट है, सर्किट डैमेज नहीं हो। सिर्फ बहुत आराम से आप इसको कटर से इस ग्लास को ब्रेक कर दीजिए। ये इसके बाद आप देखेंगे कि आपकी जो जे जो जेड वन लिखा हुआ है ना, जिसमें जो जेड वन होते हैं वो जीनियर डायोड होते हैं, जैसे डी वन लिखा होता है, जिस तरह ये डी वन डी टू होते हैं, ये कभी डैमेज नहीं होते। जिस जहाँ पे फ्रेंड ये कैमरा पास लाइए, डी वन डी टू लिखा हुआ है, जो जिसका ये एक एंड में ब्लैक होता है, ये कभी डैमेज नहीं होते। मुझे एक फ्रेंड्स ने मद्रास से कमेंट किया हुआ था इसी फ़ोन के लिए कि फ्रेंड की हम मेरा यही मॉडल है, इसमें रिंग नहीं आ रही है, तो मुझे बताइए मैं क्या करूं। तो मैंने उनको कहा था कि फ्रेंड आप मुझे सर्किट बोर्ड का जो है वो व्हाट्सएप कीजिए, मैं आपको बता दूंगा। उन फ्रेंड्स के लिए जो मैं बता रहा हूँ कि जो आपकी रिंग नहीं आती थी, आप उसने आपने मुझे कहा था कि मैंने रिंगर तो चेक कर लिया, उस केस में अब मैं आपको बता रहा हूँ आपको क्या करना है। ये जो जेड वन लिखा हुआ है, जेड वन को आप कटर की मदद से ब्रेक कर दीजिए। उसके बाद आप देखेंगे कि आपकी ये रिंग है आई आ जाएगी, क्योंकि ये, ये जेड वन है, नीचे जो रिंगर का स्विच है बिल्कुल इसके पास लगा हुआ है। ये तो फ्रेंड फॉल्ट रहा था, अगर रिंग नहीं आती है, मैं उन भाई साहब को बता दिया मैंने क्या है। अब मैं आपको फॉल्ट बताने जा रहा हूँ कि अगर फ़ोन बिल्कुल डेड है, उसमें dial tone नहीं आ रही है या अंगेज टोन आ रही है, उस केस में क्या करना है, आप इधर देखेंगे कि एक बी आर वन लिखा होगा, बी आर वन लिखा होगा, ये प्रोटेक्टिव जीनियर डायोड है, B R one, B R one ये प्रोटेक्टिव। अगर आपका सेट डेड है या पीछे से बच्चे ने 220 एसी वोल्टेज में लगा दिया है, जब बरसात के मौसम में एक्सेस वोल्टेज आ गई या थंडरिंग हो रही है तो एक्स्ट्रा वोल्टेज आ गई तो फ़ोन डेड है या अंगेज टोन आ रही है, अंगेज टोन रह रहा है फ़ोन तो उसकी dial tone नहीं कट रही है, उस केस में क्या करना है, ये जो बी डी ये लिखा हुआ है बी आर वन, आपने क्या करना है, कटर की मदद से सिंपल ये भी प्रोटेक्शन के लिए लगा हुआ है, आपने इसको ब्रेक कर देना है, यहाँ से इसकी एक लेग काट देनी है। उसके बाद एक लेग काट देनी है। उसके बाद आप देखेंगे कि आपका जो सेट है ये बिल्कुल ओके हो गया। फ्रेंड्स, उसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि अगर इसमें keypad नहीं चला, अगर keypad में कोई प्रॉब्लम है, keypad नहीं चल रहा है, कोई स्विच नहीं चल रहा है, तो आपको सिंपल क्या करना है, आप इसको खोल लीजिए। तो सिंपली आप क्या कीजिए, पहले तो आप इसको कॉटन लगा लीजिए, कॉटन में थिनर लगा लीजिए इसको पूरी अच्छी तरह से, क्योंकि डस्ट की वजह से कोई बिजनेस पर्पज से कोई कोई मेन रोड पे लगा होता है, क्या होता है कि keypad के अंदर डस्ट आ जाती है। उसके बाद आप क्या कीजिए, इसको थिनर से अच्छी तरह से साफ करके आपको इस तरह अच्छी तरह से आप इस पर स्क्रू ड्राइवर रब कीजिए। उसके बाद ये keypad को आप वाटर से साफ पानी से धो के सुखा के तो वापस इसको लगा दीजिए। उसके बाद जो आप देखेंगे जो आपकी keypad की प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो गई है। फ्रेंड्स, होप करता हूँ जो मैंने आपको फॉल्ट बताए हैं आपको अच्छे से समझ लगे हैं। अगर अच्छे से समझ लगे हैं please do subscribe and like my channel. अगर फिर भी कोई फॉल्ट रहता है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बोल दीजिए, मैं आपका जो फॉल्ट है वो आपको सॉल्व करके उसका आपको आंसर दे दूंगा कि वो कैसे सॉल्व करना है। Please do subscribe and like my channel. और कॉलर आईडी फ़ोन के फॉल्ट के लिए मेरी नेक्स्ट वीडियो आने वाली है, आप मेरी नेक्स्ट वीडियो जरूर देखिए। Thank you very much.